कोई भी लक्ष्य बड़ा नहीं, हारा वही जो लड़ा नहीं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya warta में। आज का हमारा विषय है हिंदी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। हिंदी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के अंतर्गत हम प्राचीन भारतीय आर्य भाषाएँ पूरा कर चुके थे और मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाएँ हम पाली तक ही कर पाए थे। तो इसलिए आज हम जो चीज देखेंगे वो है प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट और आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले हम देखेंगे प्राकृत। पहली ईस्वी तक आते आते बोलचाल की जो भाषा पाली थी उसमें बहुत सारे बदलाव आ गए थे और यही बदलाव जब ज्यादा बढ़ते गए उसी समय क्या हुआ, प्राकृत भाषा का आविर्भाव हुआ, या यूँ कहें कि प्राकृत का विकास हुआ। चलिए अब हम सामान्य सा परिचय देख लेते हैं कि प्राकृत क्या है। प्राकृत को द्वितीय प्राकृत भी कहा जाता है। इसका समय पहली से 500 ईस्वी तक है। प्राकृत सर्वाधिक प्रचलित भाषा रही। छठवीं शताब्दी तक साहित्य की भाषा रहने के कारण इसे साहित्यिक प्राकृत भी कहा जाता है। तो दोस्तों ये हो गया प्राकृत का सामान्य सा परिचय कि इसका समय कब से कब तक था और इसको अन्य किस नाम से जाना जाता है। अब हम देखते हैं कि प्राकृत की उत्पत्ति कैसे हुई। तो प्राकृत की उत्पत्ति के विषय में अलग-अलग विद्वानों के अलग-अलग मत हैं, लेकिन जो दो सबसे महत्वपूर्ण मत हैं वो हम देखते हैं। सबसे पहला मत है वो ये कहता है कि प्राकृत जो है वो प्राचीनतम जनभाषा है। जो प्राचीनतम जनभाषा मानते हैं उनमें से जो सबसे प्रमुख लेखक हैं या प्रमुख विद्वान हैं वो हैं नामी साधु। नामी साधु का कथन है कि प्राग पूर्व कृतम प्राकृतम, मतलब इनके कहने का अभिप्राय क्या है, ये कहते हैं कि जो पूर्व में ही बन चुकी है वही प्राकृत है। और उनकी इसी बात को कंटिन्यू किसने किया है, वाक्पति राज ने किया है। वाक्पति राज अपनी रचना गौड़ बहो में क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि जिस प्रकार समुद्र का सारा का सारा पानी समुद्र में एक तरीके से वो प्रवेश करता है और दूसरा क्या है वहाँ से निकल जाता है, ठीक वैसे ही संसार की समस्त भाषाएँ क्या है, प्राकृत भाषा में समाहित होती हैं और प्राकृत भाषा से ही वो आगे विकसित होती हैं। तो इनका कथन भी क्या है कि प्राकृत जो है वो प्राचीनतम जनभाषा है। तो ये जो दो विद्वान हैं, महत्वपूर्ण विद्वान, ये कहते हैं कि प्राकृत प्राचीनतम जनभाषा है। लेकिन कुछ विद्वान ऐसे हैं जो कहते हैं कि प्राकृत जो है वो प्राचीनतम जनभाषा ना होकर संस्कृत से निकली हुई भाषा है। तो उन विद्वानों में से मार्कंडे, लक्ष्मीधर और देवमणि और आपका हेमचंद्र, ये जो प्रमुख विद्वान हैं, ये कहते हैं कि इसका जो विकास हुआ है वो संस्कृत भाषा से हुआ है। तो इस संबंध में हेमचंद्र का जो सबसे महत्वपूर्ण कथन है वो ये है कि संस्कृत मूल है और जो संस्कृत से आगत है वही प्राकृत है। तो इनके कहने का मतलब क्या है? इनके कहने का मतलब यह है कि जो संस्कृत है वही सब भाषाओं का मूल है। जितनी भी भाषाएं हैं वो संस्कृत से ही निकलती हैं और जो भाषा संस्कृत से निकलती है वही प्राकृत है। ठीक है, तो ये हो गया दूसरा मत। अब हम देखते हैं कि जो सब लोगों का मत है कि सर्वसम्मति किसकी ओर है, तो वो मानते हैं कि जो प्राकृत है उसका आविर्भाव किससे हुआ है? प्राकृत का आविर्भाव संस्कृत भाषा से ही हुआ है। इसलिए हम किस मत को मानेंगे? संस्कृत से जो उत्पत्ति हुई है उस मत को हम मानेंगे। तो ये हो गया दोस्तों प्राकृत का सामान्य सा परिचय कि प्राकृत क्या थी, कब से कब तक उसका काल रहा, विद्वानों के उसके बारे में क्या-क्या मत हैं, ये हम देख चुके हैं। आइए अब हम देखते हैं प्राकृत के प्रकार को। दोस्तों जिस तरीके से पाली के तीन महत्वपूर्ण विद्वान थे या प्रमुख विद्वान थे, उसी तरीके से प्राकृत के दो प्रमुख विद्वान हैं, वररुचि और हेमचंद्र। इन्होंने प्राकृत के अलग-अलग प्रकार बताए हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें वररुचि की, तो वररुचि का जो समय आता है दोस्तों वो आता है सातवीं शताब्दी, और इनके ग्रंथ का नाम है प्राकृत प्रकाश। इस ग्रंथ में इन्होंने प्राकृत के चार प्रकार बताए हैं। पहला है महाराष्ट्री, दूसरा पैशाची, फिर मागधी और फिर चौथा शौरसैनी। तो ये चार प्रकार बताए हैं वररुचि ने। जबकि हेमचंद्र इसके तीन प्रकार बताते हैं। हेमचंद्र, जिन्हें प्राकृत का पाणिनि भी कहा जाता है, इनका जन्म लगभग 1145 के आसपास हुआ ऐसा माना जाता है, और इनकी जो प्रमुख रचना है वो है प्राकृत व्याकरण। उसमें इन्होंने माने हैं इसके तीन प्रकार, आर्षी, अर्धमागधी जिसको जाना जाता है अर्धमागधी के नाम से भी, और दूसरा चूलिका पैशाची, तीसरा अपभ्रंश। तो ये प्रकार माने हैं हेमचंद्र ने। इन सब प्रकार में से सबसे जो उत्कृष्ट प्रकार माना जाता है, या यूं कहें कि सबसे आदर्श जो प्रकार माना जाता है, वो माना जाता है महाराष्ट्री प्राकृत को। जो सबसे पहले देखिए वररुचि का महाराष्ट्री प्राकृत, उसी को ही माना जाता है सबसे आदर्श प्राकृत। और जो आचार्य दंडी हुए हैं उनकी जो प्रसिद्ध रचना थी काव्यादर्श, उसमें उन्होंने कहा कि जो महाराष्ट्री प्राकृत है वही सबसे उत्कृष्ट प्राकृत है और वही सबसे उत्कृष्ट भाषा है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है ये देखिए कि दंडी ने क्या कहा है, इसको महाराष्ट्री प्राकृत को कहा है सबसे उत्कृष्ट। इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि दंडी ने किस भाषा को सबसे उत्कृष्ट भाषा कहा है।
ठीक है, तो हमारा उत्तर होगा महाराष्ट्रीय प्राकृत। तो ये हो गए दोस्तों प्राकृतों के प्रकार की। अब हम देखते हैं कि प्राकृत में साहित्य रचना कैसी हुई। तो चलिए देखते हैं। कहते हैं कि प्राकृत में जो साहित्य रचना हुई है वो सबसे ज्यादा किसमें हुई है? महाराष्ट्रीय प्राकृत में ही हुई है। अन्य प्राकृतों में या तो बहुत कम हुई है या फिर हुई ही नहीं है। ठीक है दोस्तों, जो कौन-कौन से साहित्यिक रचनाएं रची गई ये हम देख लेते हैं। प्राकृत साहित्य में ज्यादा साहित्य इसमें नहीं लिखा गया है, लेकिन जो रचनाएं उपलब्ध हैं जो हमारे यूजीसी नेट एग्जाम से रिलेटेड या उसके लिए महत्वपूर्ण है वो रचनाएं आपके सामने है दोस्तों। जैसे सबसे पहले आती है इसमें राजा हाल की कृति गाहा सतसई। तो गाहा सतसई को अन्य नाम से जाना जाता है गाथा सप्तशती। ठीक है दोस्तों, तो ये जो रचना है ये किसमें है? महाराष्ट्रीय प्राकृत में आती है। जो दूसरी रचना है इसमें वाक्पति राज की गौड़वध, तो ये रचना भी किसमें है? महाराष्ट्रीय प्राकृत में है। और अन्य जो रचना है हेमचंद्र की कुमारपाल चरित, ये प्रमुख रचनाएं हैं प्राकृत साहित्य की। तो दोस्तों यहां पर प्राकृत साहित्य हमारा संपन्न होता है। अब हम देखेंगे अपभ्रंश साहित्य। तो अपभ्रंश की अगर हम बात करें, जो मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाएं हैं उसे तीन भागों में बांटा गया है, तो पाली, प्राकृत और अपभ्रंश। जो अपभ्रंश है वो तीसरा रूप है। ठीक है, ये तीसरी अवस्था है किसकी? मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाओं की। कई बार जो एग्जाम में इस तरीके से भी पूछा जा सकता पूछा जा सकता है कि जो मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाएं हैं उसकी तीसरी अवस्था क्या है, तो हमारा उत्तर होगा मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाओं की जो तीसरी अवस्था है वो है अपभ्रंश। ठीक है, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है? तृतीय प्राकृत भी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, अगला जो महत्वपूर्ण बिंदु है दोस्तों वो है संधिकालीन भाषा। तो अपभ्रंश को संधिकालीन भाषा क्यों कहा जाता है? क्योंकि अपभ्रंश क्या करती है, ये मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा और आधुनिक जो भारतीय आर्य भाषा है इनके बीच में एक कड़ी का काम करती है, एक पुल का काम करती है। ठीक है, जैसे हम एक पुल से क्या करते हैं, क्रॉस करते हैं उसको तो दूसरी जगह जाते हैं, एक जगह से दूसरी जगह। ठीक वैसे ही जो अपभ्रंश भाषा है ये क्या काम करती है, मध्यकालीन भाषा और आधुनिक भाषा के बीच एक पुल का काम करती है, कड़ी का काम करती है, उनको एक तरीके से जोड़ने का काम करती है। तो संधि का मतलब क्या होता है? जोड़ना होता है, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है? संधिकालीन भाषा। ठीक है दोस्तों, अब हम पढ़ेंगे कि इसका अर्थ क्या है। तो अपभ्रंश भाषा का जो शाब्दिक अर्थ है, सॉरी अपभ्रंश का जो शाब्दिक अर्थ है, भाषा का नहीं अपभ्रंश का, अपभ्रंश का जो शाब्दिक अर्थ है वह है बिगड़ा हुआ या गिरा हुआ। कहने का अभिप्राय क्या है कि जब प्राकृत भाषा थी, जब वो समय के साथ साथ बदलती गई, उसमें विकृतियां और विकार आते गए। ठीक है, जैसे हम आज बोलते हैं कि हिंदी हम बोल रहे हैं, हम बोलते हैं कि खाना, खाना खा लेना, तो आज हम देखते हैं कि क्या बोलते हैं, खाना खाइयो।
तो ये खाना से जो खाई हो गया, ये इसका विकृत रूप हो गिर गया एक तरीके से इसका स्तर। ठीक ऐसे ही प्राकृत भाषा का एक तरीके से जब वो गिरावट आ गई उसमें, उसके स्तर में, तो उसको कहा गया उसका बिगड़ा हुआ रूप, ठीक है, गिरा हुआ रूप। तो ठीक वैसे ही अपभ्रंश का जो शाब्दिक अर्थ है वो क्या माना जाता है, बिगड़ा हुआ या गिरा हुआ माना जाता है। तो ये हो गया दोस्तों अपभ्रंश का सामान्य सा परिचय। आइए अब हम देखते हैं अपभ्रंश का प्रथम प्रयोग किसने किया, शब्द के आधार पर और भाषा के आधार पर। दोस्तों अगर हम शब्द के आधार पर देखें कि इसको सबसे पहले प्रयोग किया गया था वो पतंजलि के द्वारा, उनकी जो प्रमुख रचना है महाभाष्य, वहां पर इन्होंने प्रयोग किया। अगर इसको भाषा के आधार पर देखा जाए कि इसको भाषा किसने माना सबसे पहले, तो भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र में, और उन्होंने इसको नाम दिया देश भाषा का। क्लियर है दोस्तों यहां तक? अपभ्रंश का प्रथम प्रयोग भाषा और शब्द के आधार पर। तो आगे बढ़ते हैं, आगे हम देखेंगे अपभ्रंश से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। ये मैं आपको पढ़कर सुनाता हूं कि सर्वप्रथम पतंजलि ने अपभ्रंश के लिए अपशब्द का प्रयोग किया। पतंजलि ने क्या दिया? अपशब्द का प्रयोग किया। भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र में अपभ्रंश को विभ्रष्ट, भरत मुनि ने क्या कहा नाट्यशास्त्र में? विभ्रष्ट कहा इसको, अपभ्रंश को। फिर आता है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, इनका जो कथन है दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है, बहुत बार परीक्षा में पूछा जाता है। ये लिखते हैं कि अपभ्रंश नाम पहले पहल वल्लभी के राजा धारसेन द्वितीय के शिलालेख में मिलता है, जिसमें उसने अपने पिता को, देखिए यहां पर थोड़ा सा गलत हो गया है, जिसमें उसने अपने पिता को नहीं होगा बीच में, अपने पिता गुहसेन को संस्कृत का, संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश इन तीनों भाषाओं का क्या कहा है, कवि कहा है। तो यह कथन किसका है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। अगला जो तथ्य है दोस्तों अपभ्रंश से संबंधित, वो ये है कि आचार्य हेमचंद्र और वाग्भट ये कहते हैं अपभ्रंश को ग्रामीण भाषा, गांव की भाषा। इनके कहने का मतलब यह है कि जो अपभ्रंश है वो भाषा कैसी है, ग्रामीणों की भाषा है जो गांव में बोली जाती है, इसलिए इन्होंने इसको नाम दिया ग्राम भाषा। फिर आते हैं आपके आचार्य दंडी। आचार्य दंडी जी कहते हैं कि ये तो अभीरों की भाषा है, इसीलिए इसको नाम दिया गया अभीरादि। दंडी ने इसको, अपभ्रंश को क्या नाम दिया? अभीरादि। ठीक है दोस्तों, लास्ट में आचार्य किशोरीदास वाजपेयी इसको कहते हैं नौ और नौ की भाषा, नौ नौ की भाषा। नौ नौ की भाषा इसको क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें अधिकता थी नौ नौ की। जैसे नौ है ना, तो उसको हम जैसे खाना, खाना की जगह क्या हो गया? खाना, तो नौ, इसकी अधिकता हमें देखने को मिलती है किसमें? अपभ्रंश भाषा में। तो ये तो हो गए कुछ जो महत्वपूर्ण तथ्य थे अपभ्रंश भाषा से संबंधित। अब हम देखते हैं अपभ्रंशकालीन साहित्य क्या था, ठीक है। तो जब भी हम दोस्तों आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक को पढ़ते हैं, हम जब उसमें जो दूसरा एक अध्याय आता है अपभ्रंश काव्य का, तो उसकी जो पहली पंक्ति है दोस्तों, पहली जो लाइन है वो देखिए क्या है, वो बोलता है कि जब से प्राकृत बोलचाल की भाषा न रही तभी से अपभ्रंश साहित्य का आविर्भाव समझना चाहिए। ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है और किस संबंधित सम, किससे संबंधित कहा गया है? अपभ्रंशकालीन साहित्य से, ठीक है। तो बहुत महत्वपूर्ण है ये कथन भी, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि ये किसका कथन है, तो हमारा आंसर होगा कि ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। तो ये है दोस्तों जो साहित्य के संबंध में उन्होंने कही ये बात। अब आते हैं कि जो अन्य साहित्यकार हैं इनमें देवसेन, स्वयंभू, पुष्पदंत, धनपाल, अब्दुल रहमान, ये जो प्रमुख रचनाकार हैं या साहित्यकार हैं जिन्होंने अपभ्रंश में अपना साहित्य लिखा। इनको विस्तार से हम देखेंगे आदिकालीन आदिकाल कालीन साहित्य में, जो हिंदी साहित्य का इतिहास है उस वाली इकाई में हम इनको विस्तार पूर्वक देखेंगे। चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं अपभ्रंश की विशेषताएं और उसकी वर्ण व्यवस्था। दोस्तों अगर हम वर्ण व्यवस्था की बात करें तो आप लोग नीचे इमेज में देख रहे होंगे, यहां से आप <clears throat> इसकी वर्ण व्यवस्था को देख सकते हैं। इसमें 10 स्वर और 33 व्यंजन हैं, तो कुल मिलाकर इसमें 43 क्या है, वर्ण हैं। ठीक है दोस्तों, अगली जो बात है अपभ्रंश की महत्वपूर्ण विशेषताएं। तो इसकी जो विशेषताएं हैं, सबसे पहली विशेषता है कि ये उकार बहुला है, फिर इसमें दो वचन और दो लिंग हैं, ट वर्ग की क्या है इसमें प्रधानता है, नौ का आधिक्य, जो हमने किशोरीदास वाजपेयी ने अभी पीछे हमने पढ़ा कि किशोरीदास वाजपेयी ने इसी के चलते इसको क्या कहा, नौ नौ की भाषा कहा कि नौ वर्ण की क्या है इसमें आधिक्य है। ठीक है, फिर आखिरी जो विशेषता है दोहा या दूहा छंद का प्रयोग। तो कई बार एग्जाम में इस तरीके से भी पूछा जाता है कि अपभ्रंश का मुख्य छंद क्या है, तो वो है दोहा या दूहा। तो ये कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं और वर्ण व्यवस्था है किसकी, अपभ्रंश की। तो अपभ्रंश हमारा यहीं पर संपन्न होता है। अब हम देखेंगे अवहट्ट को। तो दोस्तों अवहट्ट की अगर बात करूं तो अपभ्रंश के जो बाद की है, देखिए भाषा निरंतर मैं पहले से बता रहा हूं आपको कि क्या है, बदल रही है। जैसे प्राकृत से क्या पहुंच गई, अपभ्रंश में पहुंच गई। अपभ्रंश जब बिगड़ती गई तो वो किसमें चली गई, अवहट्ट में। मतलब अपभ्रंश का परवर्ती रूप क्या है, अवहट्ट है। तो अवहट्ट भाषा का जो सबसे पहला प्रयोग किया था वो किसने किया था, ज्योतिरीश्वर ठाकुर ने वर्ण रत्नाकर में अवहट्ट का सबसे पहले प्रयोग किया था। ठीक है, उसके बाद जो अवहट्ट से संबंधित दूसरी बात है दोस्तों, आचार्य जो सुनीति कुमार चटर्जी हैं, वो कहते हैं कि अपभ्रंश जो है, अपभ्रंश और आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं के जो बीच की कड़ी है, वो क्या है? वो अवहट्ट है। किसके और किसके बीच की कड़ी? अपभ्रंश और आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं के बीच की कड़ी। पहले हमने किसकी कड़ी पढ़ा? जो जोड़ने का काम करती है, वो करती है अपभ्रंश। किसको? मध्यकालीन और आधुनिक भाषाओं को। अब ये जो अवहट्ट है, ये किसको जोड़ रही है? ये जोड़ रही है अपभ्रंश और आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं को। ठीक है, क्लियर है? तो ये किसने कहा है ये कथन कि ये जोड़ती है उन दोनों कालों को? ये कहा है आचार्य सुनीति कुमार चटर्जी ने। ठीक है दोस्तों, तो ये है अवहट्ट। अवहट्ट के में क्या हुआ कि ना चार जो है नए वर्णों का आगमन हुआ। इसमें नए वर्ण आ गए, दो स्वर आए और दो व्यंजन आए। तो जो स्वर थे ए और औ, इनका आगमन भी इसमें हुआ। इसके साथ साथ जो व्यंजन है ड़ और ढ, जिसमें ऐसे व्यंजन जिनको हम उत्क्षिप्त व्यंजन भी कहते हैं, ये हम ग्रामर वाले पोर्शन में देखेंगे उत्क्षिप्त व्यंजन क्या होते हैं, कि जिनके नीचे ये जो नुक्ता लगा होता है ड़ और ढ़, इनके उच्चारण में क्या होता है कि हमारी जीवा ऊपर से ऐसा प्रतीत होता है कि लुढ़क रही है। जैसे ड एक होता है बड़ा, दूसरा बड्डा। तो बड्डा अगर हम लिखेंगे तो उसके नीचे नुक्ता नहीं लगा होगा, जिसके नीचे नुक्ता लगा होगा उसमें हमारी जीभ क्या है, लुढ़केगी। तो इन वर्णों की जो वर्णों का जो आगमन है वो भी कहां से हो गया था, अवहट्ट से हो गया था, इसलिए हम इनको हिंदी वर्णमाला में ही देखते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये था अवहट्ट से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अब हम आज के आखिरी अपने पड़ाव की ओर चलते हैं। सबसे पहले आखिरी जो हमारा आज का विषय है वो है आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं। दोस्तों अगर हम आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं की बात करें तो अपभ्रंश में अलग अलग रूप थे अपभ्रंश के, ठीक है, और उन्हीं अलग अलग रूपों से क्या हुआ, अलग अलग भाषाएं विकसित हुई, और उन्हीं अलग अलग भाषाओं में से एक भाषा जो निकली वो हिंदी निकली। तो अपभ्रंशों से निकली है हिंदी। किस किस अपभ्रंश से? शौरसेनी अपभ्रंश से। तो इसी हिंदी को हम विस्तार पूर्वक अपने आगे आने वाली वीडियोस में देखेंगे। फिलहाल दोस्तों आज की वीडियो के लिए जो हम लोग देख पा रहे थे वो इतना ही था कि हमने आज कहां से कहां तक, प्राकृत से लेकर के आधुनिक भारतीय आर्य भाषा तक कवर अप कर लिया है। तो आप लोगों ने इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगली वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।